नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। कोरोना महामारी के चलते हर जगह लॉकडाउन है, काम धंधे बंद है, आमदनी का जरिया जीरो है, घरों में राशन खत्म हो गया है, बच्चों की फीस भरनी है, लोन की ई एम आई भी देनी है, दवा का खर्च भी है, बूढ़े माता पिता की जिम्मेवारी भी है, बच्चों के भविष्य के लिए पैसे भी जोड़ने हैं। आखिर यह सब कैसे संभव हो पाएगा? जब आमदनी नहीं होगी तो यह सब सोचकर रातों की नींद उड़ने लगी है। यह स्थिति लॉकडाउन के बाद मध्यम वर्ग की है। माथे पर चिंता की लकीरें और चेहरे का मायूसीपन साफ बता रहा है कि मध्यम वर्ग पिछले कई दिनों से चैन से सो नहीं पाया है। उसे अपने भविष्य की चिंता लगातार सता रही है। जब मध्यम वर्ग टैक्स अदा करता है, अर्थव्यवस्था को घुमाता है, तो भी सरकार उनकी सुध क्यों नहीं ले रही है? सरकार उनकी सुध कब लेगी? यह सवाल भी मध्यम वर्ग के जहन में है। आखिर स्थिति कब सुधरेगी, यह आने वाला समय बताएगा। लेकिन मौजूदा समय में मध्यम वर्ग विकट परिस्थितियों से गुजर रहा है। ये सभी बातें मध्यम वर्ग से जुड़े कुछ लोगों ने Samachar Express से कही। आपको बता दें कि मध्यम वर्ग की जमा पूंजी भी कोई ज्यादा नहीं होती और जो थोड़ी बहुत भी होती है वह धीरे धीरे पूरी होने के कगार पर पहुंच गई है। अब ऐसे में उनकी मानसिक स्थिति के क्या हालात हो रहे होंगे, उसकी कल्पना करना आसान नहीं। ऐसे में सरकार से मध्यम वर्ग यह कहना चाहता है कि जैसे निम्न और जरूरतमंदों की व्यवस्था सरकार द्वारा कर ली गई है, अब एक नजर मिडिल क्लास वालों की समस्या पर भी डालें, क्योंकि उसकी आमदनी पिछले कई दिनों से जीरो हो चुकी है। वे उनके घर खर्च लगातार बदसूर होते जा रहे हैं, जो कि अब उनकी जेब पर भी भारी पड़ने लगे हैं। लॉकडाउन की यह स्थिति आगे भी जारी रहने की पूरी संभावना है। यदि ऐसा होता है, जिसकी पूरी संभावना है, तो स्थिति और विकट हो जाएगी। सरकार द्वारा अपने स्तर पर बेहतरीन प्रयास किए जा रहे हैं, इनमें कोई संशय नहीं है, जिसके चलते सभी चयनित परिवारों को भोजन, राशन, मुफ्त खाद्यान्न, तीन गैस सिलेंडर, नगद की राशि सहित अनेक प्रकार की सहायता और भामाशाहों द्वारा भी अपने स्तर पर निम्न तबकों को, जरूरतमंदों को सहायता उपलब्ध करवाई जा रही है। अब सवाल यह है कि गरीब, असहाय और अनेक सरकारी योजनाओं का लाभ तो केवल कुछ सीमित लोगों को है जो इस दायरे में आते हैं, उनको ही मिल रहा है। लेकिन एक बड़ा तबका जो कि देश की नींव है और सबसे ज्यादा देश की इकोनॉमी को वही चलाता है, क्योंकि उसका संपर्क ही आम लोगों से सीधा होता है।
उसे हम मिडिल क्लास के नाम से जानते हैं और उस मिडिल क्लास से सभी को अपेक्षाएं भी बहुत ज्यादा रहती हैं और इसी कारण सबसे ज्यादा वही पीसा भी जाता है। इन सबके बावजूद भी किसी का ध्यान उनकी तरफ जाता नहीं है। Samachar Express की टीम ने शहर के विभिन्न स्थानों में जाकर मध्यम वर्ग से जुड़े लोगों से बातचीत भी की और उनके विचार भी सुने। आइए अब आपको सुनवाते हैं मध्यम वर्ग से जुड़े लोगों ने क्या कुछ कहा।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय Samachar Express पे हैं। सबसे पहले मैं करनाल वासियों को इस बात की जानकारी देना चाहूँगा, क्योंकि जो उनके लिए राहत भरी खबर है कि करनाल में अब कोई भी कोरोना का पॉजिटिव केस नहीं है। जो कोरोना पॉजिटिव करनाल में थे उनकी पहली रिपोर्ट आज नेगेटिव आ चुकी है। हालांकि अभी दूसरी रिपोर्ट आना बाकी है, लेकिन राहत भरी बात यह है कि पहली रिपोर्ट उनकी नेगेटिव है। It means कि करनाल में अब कोरोना का कोई भी पॉजिटिव केस नहीं है। इसके अलावा इस समय हम मौजूद है करनाल कलंदरी गेट स्थित डेरा कार सेवा गुरुद्वारा में, जिसके बारे में करनाल तो क्या पूरा हरियाणा और पूरा भारत जानता है किस तरह से यहाँ पर सिख श्रद्धालुओं द्वारा और करनाल के सामाजिक संस्थाओं द्वारा और इस गुरुद्वारे के द्वारा समय समय पर जब भी जब भी कहीं पर आपदा की स्थिति उत्पन्न हुई है, इन्होंने तन मन धन से समाज की सेवा की है। लेकिन एक जो मन जो एक टीस हमारे मन में भी है और एक टीस जो हम लोगों के मन में भी है और उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे, वह है आज की स्थिति में मिडिल क्लास किस दौर से गुजर रहा है। हालांकि इस बारे में हम आपको पहले भी अवगत करवा चुके हैं और हम दिखा चुके हैं, लेकिन एक बार हम फिर से बात करेंगे। यहाँ कुछ गणमान्य लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे करनाल की ताज़ा स्थिति और मिडिल क्लास के बारे में इनके क्या विचार है, मिडिल क्लास क्या था। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है करनाल के एक वरिष्ठ समाज सेवी और करनाल के एक वरिष्ठ कांग्रेसी नेता सरदार त्रिलोचन सिंह जी, जो करनाल विधानसभा क्षेत्र से चुनाव भी लड़ चुके हैं। मैं सबसे पहले इनके पास चलूंगा। सबसे सर सबसे पहले आपका Samachar Express में स्वागत है।
सबसे पहले तो मैं करनाल प्रशासन को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि अभी तक जो रिजल्ट आए हैं सब नेगेटिव हैं। एक राहत भरी खबर आपके माध्यम से भी मालूम पड़ी हमारे को। मैं प्रशासन की जो पिछले दिनों से पूरी मेहनत कर रहे हैं मुबारकबाद के पात्र हैं। दूसरी जो विडंबना है वो ये है कि इस संकट में जो मिडिल मैन है वो कहाँ खड़ा है। उसने उसका घर भी है, उसका मोटरसाइकिल भी है, उसका स्कूटर भी है, उसका फ्रिज भी है, लेकिन सरकार को ये सोचना चाहिए सबके सब उसको लोन पे होता है। आई महीने जो पैसे कमाता है उसमें किस्तें चली जाती हैं, ना तो वो बाहर मांग के खा सकता है, लाइन में लग के मांग सकता है, ना वो घर में रह सकता है, क्योंकि उनके पास बैंक बैलेंस नहीं होता। आज की डेट में मिडिल मैन के लिए हरियाणा सरकार को तुरंत घोषणा करनी चाहिए, कोई पैकेज देना चाहिए। बैंक लोन है, बैंक की किस्तें हैं, स्कूल की फीस है, किराना है, सब कुछ है, वो पूरा नहीं कर रहे। वो आज बड़ा परेशान है, दुविधा में है, वो अपने घर में बैठा है मिडिल मैन, सोच रहा है तो मैं खड़ा हूँ, कहाँ खड़ा हूँ। मैं मुख्यमंत्री हरियाणा से निवेदन करता हूँ कि तुरंत पैकेज दे, मिडिल मैन के लिए भी एक पैकेज दे। और जो एक कार्ड है जो कि आम आदमी के पास है, उसके ऊपर उनको सामान नहीं मिल रहा डिपो से, या तो ऑनलाइन नहीं है या वो दे नहीं रहे, वो भी घोषणा करना चाहिए हर डिपो वाले से जिसके पास हरा कार्ड है वो जाकर ले सके। ये दो घोषणाएं बड़ी तुरंत होनी चाहिए। तीसरा, स्कूल जो टीचर है वो फीस तनख्वाह मांगते हैं और बच्चे पेरेंट्स कहते हैं हम फीस देने के लिए तैयार नहीं है। कारण कि दोनों की स्थिति बड़ी गंभीर है। जो टीचर है उनको तनख्वाह देनी है, स्कूल घर से नहीं दे सकता। जो बच्चे हैं वो फीस नहीं दे सकते क्योंकि बैंक उनके पास पैसा नहीं है। सरकार को बीच का रास्ता निकालना चाहिए, कोई सब्सिडी देनी चाहिए ताकि बच्चे पढ़ भी जाए और वो भी रहे। तीसरा, प्रशासन से मैं अपील करना चाहता हूं कि जिस दिन से लेके अभी तक मीटिंगों का दौर चल रहा है, प्रधानमंत्री जी वो भी ओपोजिशन के लोगों से बात करते हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी खट्टर ने भी ओपोजिशन लीडरों से बात करी। करनाल के अंदर ऐसे क्या विडम्बना है कि अभी तक उपायुक्त महोदय ने एक भी ओपोजिशन आदमी को बुलाकर उससे बात नहीं करेगी। मेरा निवेदन है कि सभी को साथ लेकर चले। इस घड़ी में, संकट की घड़ी में सब एक है। राजनीति से उठकर, जात पात से उठकर हम उनके साथ हैं।
सर देखिए, इन्होंने ये कहा कि सबसे ज़्यादा गहरी विपदा की स्थिति में आज मिडिल क्लास मैन है, उसके पास सब कुछ होने के बावजूद भी आज कुछ नहीं है। अगर उसके दो पहिया वाहन है तो उसमें पेट्रोल चला पेट्रोल डलवाने के पैसे नहीं है, उसके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं तो फीस के लिए पैसे नहीं है। हाँ, इन्होंने एक बात और कही कि स्कूल अपनी जगह सच्चा है और अभिभावक अपनी जगह सच्चे हैं। दूसरी बात इन्होंने ये बताई कि हमें इस विपदा की घड़ी में राजनीति को आड़े नहीं, राजनीति का साथ नहीं लेना चाहिए, राजनीति से ऊपर उठकर सबको सबको मिलजुल कर आगे बढ़ना चाहिए। और इन्होंने करनाल प्रशासन की सराहना भी किया कि किस तरह कोरोना से उन्होंने विजय पाई है, कोरोना को हराने की कोशिश करी है। हमारे साथ एक और सज्जन मौजूद हैं। सर, सबसे पहले आपका शुभ नाम?
मेरा नाम प्रवीण शर्मा है।
सर आप क्या करते हैं?
मैं वरिष्ठतम साथी मेरे त्रिलोचन जी, हम इकट्ठे ही हैं कांग्रेस के। इससे तो हटके जो है, हम एक वरिष्ठतम नागरिक हूँ मैं जिला करनाल का, और भौगोलिक स्थिति क्योंकि मेरा जन्म यही हुआ है, और मैं जिला प्रशासन को सबसे पहले बधाई देना चाहता हूँ, चाहे वो एस पी साहब है, चाहे वो डी सी साहब है, चाहे उनकी टीम है, कि उन्होंने जिस तरह करनाल के अंदर एक पूरी तरह से कैच करके, और कोई भी आज जैसे आपके माध्यम से पता चला, प्रेस का इसमें धन्यवादी हूँ, क्योंकि हर मिनट हर पल का जो आप ब्यौरा देते हैं, आपसे पता चला कि आज भी टेस्टिंग आई है और कोई भी कोरोना पॉजिटिव नहीं है। मैं उपायुक्त महोदय से, जिला प्रशासन से ये अपील करता हूँ कि मुद्दा जो है आज मीडियम क्लास का है, ना वो इधर जाता, ना वो उधर आ सकता, ना वो लाइन में लग सकता, ना वो किसी से मांग सकता। सबके घर राशन पहुंचा और राशन पहुंचा, वो हकदार है वो भी राशन लेने का, उसके घर में भी बच्चे हैं, क्योंकि दुकानदार हुआ वो दुकानदार छोटा दुकानदार हुआ, और कोई भी जैसे उसके पास ही कोई आदमी काम करता है, उसके घर में पांच बच्चे हैं, दो आदमी भी अगर बच्चे और काम करते हैं, गृहिणी है वो तो घर का काम करेगी, उसमें जब राशन कार्ड आज ही मेरे पास आए थे कि राशन कार्ड पे बिल्कुल सामान नहीं दे रहे हो, और वैसे वो या आता है उनके पास या देते नहीं है, कैसे है कैसे नहीं, वो कहते हैं जी ऑनलाइन नहीं है, आपका हरा कार्ड है उस पर भी दे रहे हैं लेकिन ऑनलाइन नहीं है। ऑनलाइन कहाँ से होगा? उपायुक्त महोदय से आप मेरी आपके माध्यम से अपील है कि ऑनलाइन का तो जरिया बंद है, अब ऐसा कुछ किया जाए कि उस हरे कार्ड पे भी उनको राशन दिया जाए। जब तक लॉकडाउन है तब तक स्थिति संभाली जाए। मैं धन्यवादी हूँ आपके माध्यम से कि वो इस पर अपील पे गौर करेंगे।
देखिए, इन्होंने भी बड़ी अच्छी बात कही। इन्होंने करनाल प्रशासन, जिसमें करनाल उपायुक्त, करनाल एस पी, डी सी और उनकी पूरे जितना भी प्रशासन है, सबका इन्होंने कहा कि उनका प्रयास जो है सराहनीय है, जिसकी वजह से हम कोरोना से विजय पा चुके हैं अभी तक। फिलहाल की स्थिति ये है। लेकिन इनका ये भी कहना है कि करनाल को राशन, करनाल में मध्यम वर्ग की स्थिति जो भी है उसको लेकर सरकार को कोई संज्ञान लेना चाहिए। जिस तरह से डिपो होल्डरों पर लोगों को जा जाकर ये सुनने को मिल रहा है कि आप ऑनलाइन नहीं है, आपको राशन नहीं मिल सकता, तो इस स्थिति को खत्म करते हैं। क्योंकि मिडल मैन एक ऐसा आदमी है, वो ना तो मांग सकता, ना किसी के आगे हाथ फैला सकता, ना लाइन में लग सकता, और ना उसके पास अब अपने लेने के लिए पैसे हैं। तो इसलिए सरकार को कड़ा संज्ञान लेना चाहिए। आइए इसी बारे में एक और सज्जन से बात करते हैं। सर, सबसे पहले आपका शुभ नाम?
मेरा नाम विजय कुमार शर्मा है,
विजय सर, आप क्या व्यवसाय करते हैं?
मैं रावर रोड इंडस्ट्री एसोसिएशन का प्रेसिडेंट हूँ।
तो सर आपकी क्या अपील है?
जितनी मेरी अपील तो यही है, जो मिडिल क्लास है वो तो एक सैंडविच बना हुआ है, उसको तो सैंडविच ऊपर से भी प्रेशर है, नीचे से भी प्रेशर है, उसको खुद सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। आज की डेट में सर्वाइवल करने के लिए उसको हर कोई भी फैसिलिटीज चाहिए तो उसको दिक्कत ही दिक्कत है। जो मेन दिक्कत आ रही है वो उसी को ही आ रही है। लोअर क्लास तो चलो कहीं भी जाकर अपना खाना खा लेगा, कुछ कर लेगा, और अपर क्लास वैसे मैनेज कर लेगा। मेन दिक्कत तो मिडिल क्लास को आने वाली है, आ रही है, आने वाली क्या है, आ रही है कि उन दूसरा जितनी मिडिल इंडस्ट्री है उसकी लेबर को संभालना उससे ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। वो जो कह रहे हैं अभी तो हमने उनको खाना वाना दे के जैसे भी है मैनेज कर रहे हैं, उसके बाद कहते हैं जी जब फैक्ट्री चलेगी तो हम तो पहले घर जाएंगे, तो पहले तो अब फैक्ट्री बंद है, जब वो चल दी है यहाँ से तो फिर फैक्ट्री बंद है। तो ये हर तरह से प्रॉब्लम जो है मिडिल क्लास इंडस्ट्री को आने आने वाली है, और मिडिल क्लास बंदे को भी हर तरह से आने वाली है। तो उनकी सर्वाइवल जो है, उसकी सर्वाइवल के लिए प्रॉपर स्टेप उठाए जाए, उनको प्रॉपरली मैनेज किया जाए। उसके लिए अभी तक कोई पैकेज नहीं है हमारे पास, किसी तरह के भी कोई सपोर्ट नहीं है, ना किसी ने हमारे को इसी सपोर्ट देने के लिए कोई आश्वासन दिया है। किसी तरफ से भी, कोई प्रशासन की तरफ से हमारे पास कभी कोई नहीं है कि हम स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के लिए क्या कर रहे हैं।
देखिए सर, इनका ये कहना है कि एक इंडस्ट्री चलाते हैं, अभी फिलहाल मध्यम वर्ग जो है वो बड़ी कठिन परिस्थितियों से गुजर रहा है। हाँ, अगर आने वाले समय में लॉकडाउन खुलता है, अभी अभी ये अपनी लेबर को अपनी तरफ से खाना देकर उनका गुजारा चला रहे हैं, लेकिन लेबर का कहना है कि जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा वो अपने घरों की ओर कूच कर जाएंगे। अभी फिलहाल फैक्ट्रियां बंद है, तो अगर लॉकडाउन खुलता है और लेबर अपने घरों को चले जाते तो फैक्ट्रियां दोबारा से बंद हो जाएंगी। तो it means ये विकट स्थिति और अधिक हो सकती है यदि सरकार ने आर्थिक पैकेज की घोषणा मिडिल क्लास के लिए नहीं की, क्योंकि गरीब तबका कहीं ना कहीं से खा लेता है, अमीर आदमी मैनेज कर लेता है, और गरीब जो मध्यम वर्ग है वो एक सैंडविच की तरह है, जो किसी तरह से भी कहीं पर भी अपने लिए इस दौर में, पहले वो कैपेबल था लेकिन आज की मौजूदा स्थिति में वो अपने स्तर पर कैपेबल भी नहीं हो पा रहा। मैं चलूंगा एक और सज्जन मित्र की ओर।
तो मैं क्या बोलूँगा, इंदरपाल सिंह,
सर आपका शुभ नाम? इंद्रपाल जी, आप क्या करते हैं?
जनरल सेक्रेटरी गुरुद्वारा डेरा कार सेवा।
सर आप क्या कहना चाहेंगे सरकार से कि मध्यम वर्ग के लिए क्या कुछ किया जाए?
ऐसे सबसे पहले तो मैं प्रशासन का धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने लॉकडाउन में पूरे शहर में बहुत ज़्यादा कोरोना के ऊपर काबू कर रखा है, जिससे बिल्कुल करनाल में केस बहुत कम हो गए हैं। और साथ में नगर निगम का मैं बहुत अपना धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने सारे शहर में सफाई व्यवस्था पहले से भी ज़्यादा ठीक कर रखी है। और इसलिए मैं अपना अपील करता हूँ पी एम साहब से कि सारे वर्गों का बहुत अच्छा काम हो रहा है, बाकी मीडियम वर्ग सबसे ज़्यादा पीस रहा है, क्योंकि जो गरीब आदमी है उसको तो सारी संस्था भी दूसरे भी सारे खाने को राशन पानी का सामान दे देते हैं, और जो मीडियम आदमी होता है ना तो के लिए मांग सकता है और ना उसके पास पैसा वो जाके राशन वाली दुकान से कुछ सामान खरीद ले। इसलिए सबसे ज़्यादा ना वो अपने बच्चों की स्कूलों में फ़ीस भर रहा है और स्कूल वाले बार बार मैसेज करके परेशान करते हैं अपने मीडियम वर्ग के बच्चों को कि अपनी इनकी फ़ीस भरी जाए। तो इसलिए मैं सरकार से विनती करता करता हूँ कि जो भी है सबसे पहले मीडियम वर्ग के लिए कोई पैकेज की घोषणा की जाए जिससे मीडियम वर्ग भी अपनी रोटी पानी का जुगाड़ कर सके।
देखिए, इन्होंने भी यही बात बोली है। <clears throat> इन्होंने सबसे पहले कोरोना योद्धाओं के लिए हाँ जी जी कोरोना योद्धाओं की प्रशंसा की है, जिसके लिए इन्होंने सबका आभार व्यक्त किया है। साथ ही साथ मिडल मिडिल क्लास के लिए भी इन्होंने कुछ ना कुछ सरकार से डिमांड की है कि वो आर्थिक पैकेज की घोषणा करें। मैं इनसे एक और जानकारी चाहूँगा। सर, डेरा कार सेवा पिछले कई वर्षों से करनाल ही नहीं बिल्कुल भारतवर्ष में प्रसिद्ध है, दुनिया भर में प्रसिद्ध है।
हाँ जी,
किस तरह से यहाँ कोई भी आपदा आती है करनाल या हिंदुस्तान में तो यहाँ के जितने भी श्रद्धालु हैं, सेवादार हैं, सब एकजुट होकर उनकी सेवा में जुट जाते हैं। सर, यहाँ पर पहले कुछ दिनों तक सबके लिए भोजन की व्यवस्था की जा रही थी, चाहे वो बड़ा है, छोटा है, अमीर है, गरीब है, लेकिन एहतियात के तौर पर सरकार ने कुछ दिनों के लिए अभी राशन वितरण के लिए मना कर दिया। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
गुरुद्वारा डेरा कार सेवा हो चाहे कोई भी सिख संगत हो, वो ऑल ओवर वर्ल्ड में जहाँ भी कोई मुसीबत आती है वहाँ सिख संगत सबसे पहले लंगर के लिए सेवा करती है। और हमारे करनाल में भी जब जब भी हमें मतलब कोई भी दिक्कत आई है, चाहे अब कोरोना की आई है, पहले भी कई बार आई है, तो डेरा कार सेवा का सबसे प्रमुख लंगर की सेवा में रहा है। तो इसलिए मतलब कि अब और डेरे की तरफ से आगे भी जैसे आठ अप्रैल को डी सी साहब का हुक्म आया था, लॉकडाउन था तो लंगर बंद कर दिया था। उससे पहले बाईस अप्रैल से लेके आठ सात अप्रैल तक लंगर लगातार चलता रहा। आगे भी जैसे सरकार के साथ बात होगी या डी सी साहब का ऑर्डर रहेगा वैसे हम करेंगे।
सर, इनका ये कहना है कि सिख संगत सिख संगत ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर एक सिख समुदाय एक ऐसा समुदाय है जो ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर जब भी आपदा आई है, कोई विपदा आई है, तो सादा जनता की सेवा के लिए खड़ा है। लेकिन प्रशासन के निर्देशों के बाद थोड़े दिनों के लिए इनको रोकना पड़ा था। अब एक और सज्जन हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले आपका नाम?
गगन मेहता।
मेहता जी, आप क्या करते हैं?
मैं एक छोटा सा दुकानदार हूँ।
सर, मिडिल क्लास के प्रति आपका क्या विचार हैं?
मिडिल क्लास के वजह ये विचार है कि मिडिल क्लास तो पिस ही रहा है, ना वो किसी से मांग सकता है ना किसी को कुछ कह सकता है। वो घर में रहे तो मरे, क्योंकि उस पर अब फीस की जिम्मेवारियां आई हैं और किस्तें देनी हैं, बैंक की किस्तें देनी हैं। इस करके बहुत मिडिल क्लास को बहुत दिक्कत आ रही है।
सर, इनका भी यही कहना है कि मिडिल क्लास लगातार पिसता जा रहा है, उसके पास ई एम आई देने के लिए पैसे नहीं है, बैंक की बैंकों की ई एम आई देने के लिए पैसे नहीं है, बच्चों की फीस भरने के लिए पैसे नहीं, लेकिन दबाव बनाया जा रहा है। आइए एक और सर, मैं एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि बच्चों की फीस को लेकर सरकार द्वारा लगातार पिछले कुछ दिनों के बाद लगातार बयान बदले जा रहे हैं। कभी कहा जाता है कि दबाव ना बनाया जाए, कभी कहा जाता है कि महीने की फ़ीस ली जाए। आज फिर एक नोटिफिकेशन जारी हुई, उसमें कहा गया कि अगर कोई दबाव बनाता है या मैसेज देता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? इसके लिए क्या नीति, एक स्पष्ट नीति क्या होनी चाहिए कि अभिभावक एक तरफ तो किनारे पर तो लग जाएँ?
देखिए, स्कूल जो है ये मिडिल मैन के साथ रिलेटेड है। जो टीचर हैं पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार पे लेते हैं, वो तो डिमांड करेंगे करेंगे हमारे को तनख्वाह मिले। जो अभिभावक हैं वो भी मिडिल मैन फैमिली से ज़्यादा बच्चे इन स्कूलों में आते हैं, वो वो कहेंगे हमारे को फीस ना देनी पड़े क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। टीचर चाहे कि पैसा मिले क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। बीच का रास्ता सरकार को बड़े सोच समझ के निकालना चाहिए। इन्होंने जल्दी में दो तीन फैसले जो ले लिए, ये एक अच्छा मैसेज नहीं जा रहा। स्कूल और अभिभावकों के बीच में एक कंपटीशन सा करा दिया, स्कूल वाले पैसा मांग रहे वो दे नहीं रहे। सरकार को बीच का रास्ता निकालना चाहिए, कुछ ना कुछ स्कूलों को सब्सिडी देनी चाहिए ताकि वो फीस ना ले सकें, या ले तो उनको टीचरों को फीस दे सकें, या टीचरों का स्केल कम कर दें। कुछ ना कुछ बीच का रास्ता तो निकालना पड़ेगा।
नहीं सर, एक चीज़ बताइए ना, जैसे अभी ये लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन के दौरान मार्च से लगातार स्कूल बंद है, ना तो उनका बिल्डिंग यूज़ हो रही, ना उनकी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ हो रही, लेकिन जब सेशन स्टार्ट होने की बात आती है तो वो फील्ड बिल्डिंग फंड भी मांगेंगे, इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी मांगते हैं बच्चों से, हर तरह के फंड्स मांगते हैं।
ये ये सर, ये सरकार को बातें क्लियर कर देनी चाहिए भाई इलेक्ट्रिसिटी बिल या बिल्डिंग फंड ना लो, लेकिन टीचर तो बंद हो या ना हो उन्होंने पे लेनी लेनी है।
तो
अगर बिजली नहीं चल रही उनसे उनसे कोई मतलब नहीं, अगर बिल्डिंग फंड नहीं ले उनसे कोई मतलब, उन्होंने अपनी पे पूरी लेनी है। इसलिए मैं सोचता हूँ दोनों पक्षों के साथ बैठ के बीच का रास्ता फौरन निकालना चाहिए। इससे स्थिति अलग तरह की पैदा हो रही है, दोनों से बीच का रास्ता निकाल लें। कुछ पैसा सरकार भी दे, सरकार के पास पैसा है, इस वक्त के लिए तो होता है। इस वक्त में अगर वो भोजन नहीं दे सकती, इस वक्त में अनाज नहीं दे सकती, इस वक्त में मिडिल मैन के साथ खड़े नहीं हो सकते, डंडा खाता मिडिल मैन, रेड होती है मिडिल मैन पे, मार्केट में पिस रहा मिडिल मैन, कोई ना कोई इनको बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा, निकाल के इनको ये स्कूल वाला मसला भी हल करना पड़ेगा।
देखिए, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि देखो, सबसे गहराता मुद्दा आज के समय में फीस का है, स्कूलों की फीस को लेकर। अब इनका ये कहना है कि स्कूल के जो टीचर हैं वो वेतन अवश्य लेंगे, अभिभावक फीस भरने को तैयार नहीं है। इसके लिए सरकार द्वारा जो लगातार पिछले कुछ दिनों से नोटिफिकेशन जारी की गई, जिसमें बारी बारी से बयान बदलता जा रहा है, उस बयान को एक स्पष्ट नीति के तौर पर जनता के समक्ष रखना चाहिए ताकि अभिभावक और स्कूलों के बीच में जो कंपटीशन अब पैदा हो रहा है वो पैदा ना हो, बच्चों की पढ़ाई बाधित ना हो।
तो इसके लिए मैं ये कहूँगा, इनका इनका ये कहना है कि सरकार एक स्पष्ट नीति को तैयार करे, उनको जनता के समक्ष रखे, ताकि कोई भी ऐसी स्थिति पैदा ना हो कि जिससे अभिभावक और स्कूलों के बीच में फिर कंपटीशन आ जाए। एक और सर हमारे साथ मौजूद हैं, ये बड़े वरिष्ठ पत्रकार भी हैं हमारे करनाल से और वरिष्ठ समाज सेवी भी हैं। मैं इनसे जानने का प्रयास करूंगा। जैन सर, सबसे पहले आपका Samachar Express में स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, आप क्या कहना चाहेंगे मिडिल क्लास की स्थिति के बारे में मौजूदा समय में?
आज मिडिल क्लास के सामने सबसे बड़ी समस्या है, मैंने पिछले दिनों भी कई चीज़ें देखी। सबसे बड़ी चीज़ है, आदमी तिल तिल छोड़ तिल तिल जोड़ कर मकान बनाता है, मकान की ई एम आई किस्तें करता है, बच्चों के लिए बिजनेस करता है। और आज जो परंपरा चल रही है उसके अंतर्गत आदमी मुश्किल से पाँच किलो या दस किलो आटा रखता है महीने का। आज हम लोग कई लग, कई जगह हम पत्रकार के नाते भी कई लोगों की मदद की हमने, हमारे पास आए भी कई लोग, तो हमने देखा कि लोगों के घरों में आटा तक नहीं है, आटा नहीं है, दाल नहीं है, लोगों की वही सिंपल आय रह गई है, बैंक बैलेंस है नहीं। तो इस समय मिडिल मैन की स्थिति बहुत दयनीय स्थिति है और आखिरकार मिडिल मैन कहाँ जाए, ये मिडिल मैन को आभास नहीं हो रहा है। और ऐसी पोजीशन में मिडिल मैन की सरकार को सहायता करनी चाहिए। अमेरिका में देखिए ये हुआ कि दस लाख रुपए उन्होंने हर सिटीजन के खाते में डाले इस संकट के समय में। अब भारत सरकार ये कर रही है कि केवल गरीब के खाते में पाँच सौ रुपये डाल रही है, जबकि सरकार को हर नागरिक के खाते में पैसे डालने चाहिए, क्योंकि मिडिल मैन सबसे ज़्यादा टैक्स देता है। अगर देखा जाए तो यही समय होता है कि मिडिल मैन की ज़रूरतें पूरी करने का।
देखिए, इन्होंने भी ये कहा कि मिडिल क्लास जो है वो देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है और देश की अर्थव्यवस्था की धुरी भी वही है, वही देश की अर्थव्यवस्था को चलाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा टैक्स भी वही अदा करता है। जिस तरह से इन्होंने हमें अमेरिका का उदाहरण दिया, ये चाहते हैं कि अमेरिका की तर्ज पर भारत सरकार भी कुछ ऐसा करे कि हर मिडिल मैन के खाते में कुछ ना कुछ राशि दी जाए, क्योंकि ताकि उसका घर का गुजारा चल सके। क्योंकि मौजूदा समय मिडिल क्लास की स्थिति ऐसी है, पहले स्थिति ऐसी थी कि रोज़ कमाना रोज़ खाना, लेकिन अब वो उससे भी चाह चुके हैं, क्योंकि अब उनके पास राशन खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं और वो मांग नहीं सकते। ठीक है जी, ये मैं बात करता हूँ एक और सज्जन से।
हम तो ये कहना चाहते हैं कि हरे राशन कार्ड शुरू हो जाना चाहिए।
तो इनका ये कहना है कि हरे राशन कार्ड पर भी राशन मिलना चाहिए, लेकिन जो ऑनलाइन की समस्या आ रही है उसके लिए भी सरकार को संज्ञान लेकर हर ज़रूरतमंद को राशन वितरित होना चाहिए। गरीबों को सरकार दे रही है, लेकिन जो मिडिल क्लास है उनको हरे राशन कार्ड पर भी राशन नहीं मिल रहा।
यहाँ पे डेरा कार सेवा में शाम को सात बजे से लेकर आठ बजे तीन सौ परिवार आते हैं खाना खाने के लिए।
ऑन
हम उनको शाम को सात से आठ बजे एक घंटा तीन सौ परिवारों को खाना देते हैं।
देखिए, इन्होंने एक बार फिर से बताया कि किस तरह से हम पहले भी आपको बता चुके हैं, सिख समुदाय एक ऐसा समुदाय है जो हर आपदा में सबसे पहले अग्रसर होता है। अब भी इनका ये कहना है कि शाम को सात से आठ बजे के बीच बीच में कम से कम तीन सौ से अधिक परिवारों को, तीन सौ से अधिक लोगों को यहाँ पर खाना खिलाया जाता है। हम एक बार फिर से गुरुद्वारा प्रबंधक सॉरी इस डेरा कार सेवा को नमन करते हैं। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary के साथ Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।